मैंनी सिक्का मदंस्तमादियानी गाड़ी मेरी ही होती थी वही तूटती थी वही फूटती थी दिली से जो लोग आते थे जो उसके पता दिकाए थे उनको लेके जाना और आगरे तक पहुचाना वहां उनके रहने खाने का करना फिर वहां से आना उसके बाद मैंने देखा वहाँ अधिविशन में और उनका क्रियक लाप देखा उनका कारिक्रम देखा एक साल तक मैंने श्टडी किया और मैंने ये पाया कि ये किसी मुकाम पर नहीं पहुचेगा ये जो कारवा है ये ऐसे ही भठकता रहेगा इस कारवा के पास में कोई भी गाइडलाइन नहीं है कोई रणनीती नहीं है ये सिर्फ लोगों को एक तरह से ब्रहम जाल में फशाने का और फैलाने का समय परवाद करने का पैसे परवाद करने का काईक्रम है आज उस बात को लगग 17 साल हो गए हैं अभी तक तो वो कारवा कहीं पहुँचा नहीं कई वार प्लानों की घोशना हुई कि हम 2010 में यहां तक पहुचेंगे 2012 में यहां तक पहुचेंगे लोगों ने लाखो रुपिया दिया लोगों ने अपना टाइम दिया मगर वो कारवा कहीं नहीं पहुचा उसके दो-चार आदमी हैं जो अपने आपको सोचने कहीं पहुचेंगे मगर वो पहुचा कहीं नहीं तो जो व्यक्ति हैं Baam Seif में मैंने उसे कैई वार कहा कि ये कारवा कहीं पहुंचने वाला नहीं है दूसरा ये है कि ये सब लोग इकटे रही है तीसरा ये है कि ये बावस आपकी आइडिलोजी नहीं मानते है चौता यह है कि इनके पास में बुद्धी मानों का लिए कोई जगे नहीं है ये बुद्धी मानों का सिर्फ इस्तमाल करते हैं उनको मंच पर बठाते हैं उसके बाद में उनको छोड़ देते हैं तो ये खुदी बुद्धिमान है इन्हें बुद्धिमानों की जरूथ नहीं है, ये कहते रहते हैं के एक think tank, एक think tank, बेसल ये किसी think tank को पसंद नहीं करते, और जो इनके साथ कोई आता है काम करने के लिए ये उसका все-nya करते हैं, उसके बाद में वो चला जाता है, और ये पूरा जो एडमिस्टरिसन है उसको ब्लॉक करके रखते हैं उसको व्यक्तिवात पर आध़त रखते हैं और उस तरह से लोगों को ये भ्रमित करते हैं कि लोगों को समझ नहीं आता और जब तक समझ में आता है तब तक वो लुट पिट जाता है तो जो मेरे मित्र हैं कारे करता है मैंने उनसे कहा था कि आप मुझे बताओ कि क्या आपको लगता है कि ये कारवा कही पहुंचेगा तो उन्हें कहा कि मुझे यकीन है कि ये अकीला कारवा पहनी पहुंचेगा जब तक ये सारे नहीं मिलेंगे तो मैंने उनसे कहा कि आप इसको छोड़ते क्यों नहीं या आप ने ये जो नेता है इनको कहते क्यों नहीं तो कहते हैं कि मैंने इसमें जीवन लगाया है, पैसा लगाया है, मेरी यहाँ एक पोजिशन है, मिरा यहाँ एक रेस्पेक्टिवल नाम है, मुझे यहाँ जीजी करके बलाते हैं और जो मेरे नीचे वाले हैं वो इस उमीद में कि कल बेरी जेगे आएंगे मेरा सम्मान करते हैं और उपर वाले जो लोग हैं वो इसलिए हैं कि यहाँ एक सिस्टम बना हुआ है वो हमको सही बात है बताते नहीं है क्योंकि उनका सिस्टम तूट जाएगा तो मैंने कहा कि आप अपने लालत से जुड़े हुएं इस बात को मानते हैं तो मैंने कहा मैं 100% इस बात को मानता हूँ कि मेरी जो पोजिशन है मैं उस पोजिशन का आनंद ले रहा हूँ मेरी जो यहाँ इज़त है मैं उस इज़त का आनंद ले रहा हूँ मैंने जो मेहनत की है जो मैंने पैसा खर्च किया है वहाँ एक पोईशन है बले ही ये कारवा उस अंतिन लक्षे तक ना पहुंचे जिसके लिए बात करते हैं मगर जो भी मुझे मिला है मैं इसको खोना नहीं चाहता तो मैंने कहा कि आप सब इखटे क्यों नहीं हो जाते हैं क्योंके अगर इखटे होंगे तो कार्मा का नेता कौन बनेगा तो हमारे नेता को तो इस बात का दड़ड और परेशानी है कि ज़्यादा लोग नेता आ जाएंगे तो वो छोटा हो जाएगा कोई और उससे ज़्यादा सक्षमा जाएगा तब वो बड़ा हो जाएगा और हमें भी इस बात से दिक्कत है कि अगर सारे लोग मिल गए तो हमारी सिती क्या होगी तरसल हमें अपनी सिती की चिंता है हमें बाकी और जो हमारा उद्दिस से उसकी चिंता नहीं है हम उद्दिस से के लिए fight नहीं कर रहे हैं मैं इस बात को पूरी तरह से accept करता हूँ मानता हूँ क्योंकि मैं आपका दोस्त हूँ आप कहो तो मैं टीवी पर बोल भी दूँगा इस बात को हलाकि मेरा जो जी हजूरी है जो मेरी इच्चत है वो खतम हो जाएगी जूटी इच्चत है खतम हो जाई क्योंकि मैं जूटी इच्चत में ही जी रहा हूँ तो बहुत एमानदार है मेरे दोस्तें बच्पन से साथ रहे हैं हम दोनों साथ शात रहे ही हैं सारी चीज़े आई गई हैं परीवार काना जाना है इसलिए दोस्ति वाली बात है सारा कुछ है मैंनेरो का नाम पता तो नहीं बताउगा मगर उन्होंने जो कही बात वो मैं भी जानता हूँ मगर मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि हर जगे यही हालत है वासल बावा साब के जो कारे करता है वही बावा साब के गदडार बन चुके है कैसे बन चुके हैं यह दुख में साथ नहीं आते कोई बच्चा मर जाए कहीं कहीं कोई सुसाइट कर ले कहीं कहीं मरर हो जाए कहीं भी कुछ हो जाए ये अलग-अलग जाते हैं अलग-अलग जाके वहाँ पे रिप बोलते हैं अलग-अलग जाके कहते हैं बहुत बुरा हुआ अलग-अलग जाके वहाँ पर प्रदिशन करते हैं अलग-अलग जाके बात रखते हैं अलग-अलग समय पे, अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग जेके जाके प्रदिशन करते हैं इसे ये मरे हुए के साथ नहीं होते बलकर मारने वाले के साथ खड़े हो जाते हैं मारने वाला और ज़्यादा पाउर लो जाता है उससे ये पता चलता है कि ये सब अलग-अलग हैं मारो तो ये अलग-अलग अलग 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 का रोना भी कोई नहीं सुनता वैसे तो कोई रोना सुनता ही नहीं है मगर अलग अलग रोएंगे तो उनका कोई रोना भी नहीं सुनता दूसरा ये जो मौते होती हैं जिस भी तरह की हत्याइं होती हैं जो सामुई हत्याइं होती हैं जो संस्तागत हत्याइं होती हैं और जो इंडारेक्ट हट्टाइं होती हैं इंडारेक्ट हट्टाइं कैसी होती हैं पैसे भू के लोग जा रहे हैं दवाईयां नहीं हैं पढ़ाई नहीं हैं तनखाई नहीं हैं रुजगार नहीं हैं ये जो जितनी ववस्थाइं होती हैं मैं आद्मी धीर ध्रेके करके मरता है और surprत नहीं मारा जाता मगर इंडर्यक्ट लाख और कवड़ों में मरता है यह उसके लिए कभी सामुई की रूप से आवाज नहीं उठाते ply यह जो इंडर्यक्त के लिए जो यह एपरतेक्स रूप से जो हताय हो रही है, जो एपर्टेक्स रूप से लोग मारे जा रहे हैं या उनके मारने का इंतियाम किया है उसको मिलके सब आवाज उठाएं अलगलग आवाज उठाते हैं अलगलग मंच पर अपनी विधतय जाडते हैं मगर इखटे होके दुख में नहीं आते अगर सम्विधान जलता है तो सम्विधान जलने की जो बात उठाते हैं अलगलग मंचों से अलग तरीकिस उठाते हैं और फिर उसको देखते भी नहीं है कि क्या आगे हुई कारवाईर क्या नहीं हुई सम्विधान बचाओ सम्विधान बचाओ सम्विधान बचाओ को सब चिल लाते हैं मगर सम्विधान जल गया इस बात के लिए इखटे होके सब नहीं आए इसलिए बावा साब के ये रक्षक नहीं है बावा साब की अनुजाई नहीं है ये बावा साब की गद्दार है क्योंकि जिस संवेधान की दुहाई दे रहे हैं उसके जलने पर उसके खतम होने पर भी ये एक साथ नहीं आए हैं इस बात का ध्यान रखें आप लोग जितने भारत में बेरोजगार यूबक हैं सब इनकी टोली में मंडली में हैं अलग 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 जितने भी संग्डन है सम्मे कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ- गुरुप बनेगा वो इनको ही ना बेरुजगार कर दे इसलिए अपनी बेरुजगारी बचाने के लिए ये बेरुजगार जो यूवक हैं उनकी कोई आवाज मिलके नहीं उठाते अलग-अलग चर्चाएं करते रहेंगे मगर सामुई क रूप से परदशन या सामुई क रू या गलत नियम बना है तो अलग-अलग डेट पर अलग-अलग चर्चाएं करेंगे मार कभी भी आपस में कॉडिनेशन नहीं करेंगे आपने कभी बी इन सबको इखटे एक साथ होने की बात करते हुए भी नहीं सुना होगा इखटे तो हुए ही नहीं है तूरते हुए हमारा काम नहीं चलेगा। इस राग में नहीं दिखाई देता है की उद्दिष से क्या है और क्या नहीं है मेरा कुछी सलामत रहे, मेरा साहब सलामत रहे, जो अद्यक्ष है वो रहे रिटार होने के बाद भी लोग चुपके रहते हैं इसी में पढ़े रहते हैं कि हम अद्यक्ष बने रहे हैं ये लोग बहुत बुरा है जो सारे उद्यसों को लेके जाता है इसलिए जितने भी समझदार कारे करता है जितने भी यूबक हैं वो इस बात को समझे कि आपका भला होने भला नहीं है जब तक आप इनका ग्रेवान और कॉलर नहीं पकड़ेंगे कि आप हमको कहते हो कि इखटे हो जाओ, इखटे हो जाओ, इखटे हो जाओ संग्ठन में सकती है बावा साब ने कहा है एकटे होना है अरे बावा साब ने तुम से नहीं कहा कि एकटे हो जाओ तुमें समझ में नहीं आती तुम कौन सा बावा साब पलाते हो हमें कौन सा पलाते हो तुमारा कौन सा नया बावा साब है तुमारा बावा साब कोई और हमारा बावा साब कोई और तुम ये दो नीती कैसे चलाते हो तुमको शरम नहीं आती जब बावा साब नहीं ये कहा है कि संगटित हो जाओ तो सब के लिए नहीं कहा तुम बावा साब का जंडा लेके खड़े रहते हो और तुम जंडा हमें पकड़ा देते हो, तुमने कभी यो जंडे के नीचे आये हो, तुम्हें शरम नहीं आती जब तुम संठन तोड़ते हो, बावस आपका गदारी करते हो, बावस आपका खून करते हो, तुमको जराबी हिचक नहीं आती, जराबी शरम नहीं आती, जराब तुम इखटे नहीं हुगे, तुम्हें शरम नहीं आई, तुम हमारा खून पियोगे, हमें पूरा मरवाद होगे, तब इखटे होगे, यह याद रखना कि अगर हम मर गए, तो तुम ही मर जाओए क्योंकि तुम्हारी नितागरी हम से है, ध्यान रखना इस बात को, इसलिए जितनी जल्दी हो सके, बावा साब की गढदारी को छोड़ो, और बावा साब की अनुयाई की भक्त बनो, बच्चे भहुत परिषान हैं, बिरोजगार हैं, बहुत ज़्यादा इस्तिदी खराब है, खाने को रोडी नहीं है, किसी के पास रोजगार नहीं है, बच्चे बन गया हो और नहीं आ सकते हो तो छोड़ दो डिक्लेर कर दो ये नौजवान अपने आप समाल लेंगे जैसे नोने 2 अक्टूबर को समाला था धन्यवार टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते है आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते है ये हमेशा Copyright Free थी और हमेशा Copyright Free रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते है उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुँचा देते है अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सब ही देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहेक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद तंमं सेनं गचामी संगं सरेनं गचामी संगं सेनं गचामी उथियंपी गुद्धम सेनं गचामी दूतियंपी दम्मंग सर्णां गच्छामी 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 दूतिय